अकॉर्डिंग टू NCERT टेरिडोफाइट्स में एक ऐसा इवेंट है जो सीड हैबिट की शुरुआत को बताता है। वी नो टेरिडोफाइट सीड नहीं बनाते, सीड तो जिम्नोस्पर्म से बनने शुरू होंगे, बट एक ऐसा इवेंट है जो सीड हैबिट का प्रिकर्सर है। तो वो कौन सा इवेंट है? जब आप हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स के बारे में पढ़ते हैं, सिलाजिनेला और साल्विनिया, तो वहां पर आता है कि जो फीमेल गैमेटोफाइट है, जो फीमेल प्रोथैलस है, वो मिट्टी में नहीं बल्कि पेरेंट बॉडी पर ही रिटेन रहता है फॉर वेरिएबल टाइम पीरियड, और जो भी फर्दर इवेंट्स हैं, फर्टिलाइजेशन, जाइगोट का डेवलपमेंट, वो उसी पेरेंट बॉडी में होता है। तो इसको कहते हैं आप सीड हैबिट, जो कि इवोल्यूशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप माना जाता है।